आगड़े कुछ इस तरीके से है कि RRB NTPC का फॉर्म आता है कब आता है मैं आपको डेट मेंसन करता हूँ ये फॉर्म आया था एक मार्च को 31 मार्च इसकी लाजट डेट थी भरने की 35,000 के आख पास वेकेंसी थी इसके बाद एक दूसरा फॉर्म आता है 12 मार्च को और 12 अप्रेल थी उसकी लाजट डेट बरने की वो थी RRB Group D जिसे Grade D भी कहा जाता है इसमें एक लाख से उपर वेकेंसी थी हम सभी के सपनों में एक जान आती है कि चलो ठीक है बढ़िया है रेलवे में नौकरी करेंगे अच्छी नौकरी मिलेगी लेकिन उसके बाद फिर सुरू होता है खेल खेल किस तरीके से सुरू होता है कि एक करोन से ज़ादा लोग मैं exact data दे रहूं आपको मैं अभी exact data देता हूँ आपको एक करोन से ज़ादा लोग RRB NTPC का फॉर्म बरते हैं और एक करोन से जादा लोग Group D का भी फॉर्म बर देते हैं। अगर आप देखें तो एक करोन 26,30,885 लोगों ने NTPC का फॉर्म बरा हुआ है। और एक करोन 15,66,248 लोगों ने आपका Group D का फॉर्म बरा हुआ है। और अगर हम इस आखड़े को और आगे लेके जाएं दोस्तों तो ये आखड़े और भी ज़्यादा चौकाने वाले हैं। कि अगर आप टोटल फॉर्म भरने जाने की संख्या देखें तो ये इतनी बड़ी संख्या है कि 2 करोन 41,998,133 लोगों ने फॉर्म बरा है। सिर्फ एक लाख वेकेंसी ग्रूप डी अगर उसमें 35,000 एंटी पीसी भी जोड़ दे तो एक लाख 35,000 वेकेंसी के लिए। आप समझ सकते हैं कि आज की डेट में बिलकुल एकदम सिंपल सा आइडिया ये है कि भारत में 10 करोन लोग बेरोजगार है जो किसी ना किसी तरह की बेरोजगारी से ग्रहत है। सबसे बड़ी बात ये है कि इन्हों ने इस फॉर्म के लिए जनरल केटेगरी से 500-500 रुपए लिए थे। कितने लिए थे? 500 रुपए. ग्रूप D के लिए भी 500 और NDPC के लिए भी 500. अगर मैं माल लेता हूँ कि सारे जनरल लोगों ने भरा होगा तो ये मैक्सिमम एमाउन पहुंता है 1200 करोन रुपए. 1200 करोन रुपए. अगर मैं माल लेता हूँ कि सारे के सारे के टेगरी वाले लोगों ने फॉर्म भरा होगा जिनके फॉर्म के फिर 500 रुपए थी तो ये आकड़ा पहुंता है जश्ठाफ 600 करोन रुपए. लेकिन ऐसा होगा नहीं कि सारे जनरल ने भरा हो, सारे S.C. ने भर 2019 के दोरान आया था. मार्च अप्रेल 2019 बीते हुए लगबग एक साल होने जा रहा है, फरवरी आने वाली है और एक्जाम की डेट का अभी भी कोई पता ने. मेरा दिमाग तब खराब हुआ, या मुझे गुसा तब आई, जब कई सारे मेरे स्टुडेंट जो मुझसे रहे थे, वो ये कल कह रहे थे कि सर एक्जाम का पता ही नहीं चल रहा कि कब होगा, क्या करें आत्मत्या कर लें क्या, दोस्त कमजोर नहीं होना, हम आत्मत्या नहीं करेंगे, क्यों करेंगे भाई आत्मत्या, हमारे जो 500 रुपए हैं, जो 500 रुपए हैं, वो इन लोग ने जाता है एक दो करोन लोगों की जिन्दगी का सवाल है यार दो करोन लोग इस आस में जुड़े हुए है मैं जानता हूँ कि दो करोन लोगों को वैक एंसी नहीं मिलेगी लेकिन उनको कम से कम एक जीवन का पढ़ाओ तो खतम होगा जो दिन भार को टेंशन में रहते हैं कि त त्यारी करनी है त्यारी करनी है दुनिया भर के कोचिंग वाले दुनिया भर के चैनल वाले सब उनको बेवकूप बनाने की कोशिस कर रहे हैं और लगातार उनसे पैसे एट रहे हैं एक बैच सुरू होता है पर दूसरा पैस सुरू होता है पर तीसरा पैस सुरू होता है ब two-kron 41000,004,005 लोगों के उपर आप ध्यान दें यह संख्या आपके लिए माइने नहीं रखती है और आपके लिए माइने रखती है तो यह 1000 करोण उपए का आप कर क्या रहे हैं यह किसी घृटाले से कम है किसी भी बैंक में डाल दोगे गड़िया से गड़िया बैंक में भी अगर 1000 करों रुपई डाल दोगे तो बैंक जिंदा हो जाएगा पूरे देश की आबादी सिर्फ 137 अरब है मैं सिर्फ इसलिए बोलना हूँ क्योंकि 1000 करण रूपय अगर आप उनको भी बाटना सुरू करेंगे तो कई लोगों के जीवन सुधर जाएंगे और आपको क्या लगता है जिन्होंने ये 500 रुपय दिये वो बहुत अमीर घर से आते हैं उनके घर में BMW खड़ी है उनका बड़ा सा मकान है जी नहीं वो कभी भी RRB, Group D और NTPC की नोकरी करने नहीं आएंगे ये वो लोग हैं जो तिल-तिल करके तैयारी कर रहे हैं अपनी मैनत खून पसीने की कमाई से तैयारी कर रहे हैं वो पैसा देने की कोशिस कर रहे हैं अब हम क्या कर सकते हैं? हम कुछ नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि हम सिस्टम में नहीं हैं मुझे नहीं लगता कि आप बास ऐसी कोई वज़ाय है जिसके वेज़े से आप एक vendor decide नहीं कर पारें आप हर तीन मैंने बाद एक बहाना बना देते हैं कि हमें vendor नहीं मिला अरे vendor नहीं मिला तो यह 500 रुपए आपने कैसे decide किये आपने कैसे decide के लिए एक लड़के का खर्चा 500 रुपए आएगा कि आप vendor 500 रुपए से जादा नहीं ले सकता आपसे सिर्फ सोची समझी रण नीती है मार्च में आपको यह पैसा मिला है 1000 करोन रुपए आपके बैंक में पढ़ा है और आप एक vendor decide नहीं कर पारें 1000 करोन रुपए बहुत होता है आप कहेंगे सार एक करोन रुपए लोगों का वो भी तो करवाना है एक्जाम भी तो करवाना है तो यह 500 रुपए भी तो आप ही दो decide किये थे जहां 100 रुपए फार्म के लगते हैं वहां 500 रुपए लिए आपने बोलें कि इस दो वापस करेंगे कब वापस करेंगे इसका पता नहीं है आप सिर्फ वो सिर्फ बिजनिस कर रहे हो और एक 1000 करोन रुपए को गुमा रहे हैं यह जनता का पैसा है और जनता जवाब मांगीगी आपसे दोस्त नेता जी आप भी द्यान से सुन लीजे जो लो भी यह वीडियो देख रहे हैं भाई अगर उनको मेरी बाद सही लग रही हो या लग रही हो लेकिन बात है सच्छी मुझे गुसा इसलिए आता है क्योंकि मैं Mec Teacher हूँ और बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो मुसे पढ़ते हैं और उनके अर्मानों को जब मैं गुटता हुआ देखता हूँ, जब उनके चेहरों को मैं उदास देखता हूँ सिर्फ इस वजए से, कि सर समय बीटता जा रहा है और हमारी एनरजी, जी हाँ, आपके पास जो 65% युवा है, उसमें से 2 करोण 41 लाक लोग अभी भी इस एक्जा एनरजी बढ़नी चाहिए, आपके लगता हैएक इतना हतोत, साहित, यूवा है तो आप उससे अच्छा काम करना पाओगे, जो एक साल, दो साल तैयारी करके आए होगा, जिसके लिए नोकरी मिलना ना मिलना सब बराबर हो चुका होगा अरे कोई कोई प्लानिंग ही नहीं है यार बड़े-बड़े IS बैठे हो आप लोग इतना सारा IS बरापड़ा है सब जिसको देखो वो बहुत उंची-उंची पोस्ट पर वो लो बढ़ियां बुरा है बहुत बुरा है भावुक हो मैं बहुत ज़्यादा बुरा है अभी के लिए इतना ही रखता हूँ लेकिन उम्मीद करता हूँ कि मैंथेज आपको मिल गया होगा इस वीडियो को इतना ज़्यादा सेयर करिए कि सब के पास तब पहुंच जाए